दोस्तों, केला और toothpaste आपकी ज़िंदगी को पूरी तरह से बदल सकते हैं। आपका हस्बैंड यानी कि आपका पति आपको पागलों की तरह से प्यार करने लगेगा, आपको छोड़ के अकेला कभी भी कहीं भी नहीं जाएगा इस रेमेडी को इस्तेमाल करने के बाद। तो चलिए आज के वीडियो में बने रहिए हमारे साथ लास्ट तक। इस वीडियो को इत्मीनान से, ध्यान से देखिए कि किस तरह से आपको इस रेमेडी को बनाना है और किस तरीके से आपको इसका इस्तेमाल करना है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का जी एस टी यानी कि घरेलू उपाय सरल तरीके में। दोस्तों, आज के वीडियो में आपको बहुत ही अमेजिंग सी एक रेमेडी मैं बताने वाली हूँ। ये रेमेडी आपके जीवन को पूरी तरह से बदल के रख देगा। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि आपके पति या फिर आपका जो भी रिलेशन एक दूसरे के करीब है वो दूर होता जा रहा है, उस रिलेशन में कुछ कमियां आ रही हैं, उस रिलेशन को अगर आप चाहते हमेशा एक दूसरे का साथ रहे तो आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि एक रिलेशन में काफ़ी समय तक रहने के बाद इंटरेस्ट एक दूसरे पे कम होना शुरू हो जाता है। तो ये जो इंटरेस्ट कम होना शुरू हो जाता है, इसी इंटरेस्ट को कम होने से कैसे बचाएं, कैसे ये इंटरेस्ट हमेशा बरकरार रखें एक दूसरे के ऊपर, इसके लिए आज की ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होने वाली है। दोस्तों, जब इंटरेस्ट हमारा एक दूसरे के ऊपर बना रहता है तो हमारी लाइफ में जितनी भी परेशानियां आती हैं वो सभी दूर हो जाती हैं और हम जो है एक दूसरे के ऊपर बहुत सारी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग करते हैं। लेकिन अगर यही इंटरेस्ट हमारा जो है ख़त्म होने लगता है तो हमारी लाइफ भी डिस्ट्रॉय हो जाती है और बहुत सारे झगड़े शुरू हो जाते हैं एक दूसरे के बीच में, और लोगों का घर से बाहर या फिर एक दूसरे से छुप छुप के किसी और के साथ में चक्कर चलना या बहुत सी चीज़ें शुरू हो जाती हैं। तो इससे कैसे बचाव करें, ये इंटरेस्ट को कैसे बचा के रखें, ये सभी को जानना आज के इस वीडियो में बहुत ज़रूरी है ताकि सभी की ज़िंदगी में खुशहाली आ सके। इसीलिए मैंने आज की वीडियो स्पेशली उन नवयुवक युवतियों के लिए बनाई है, उन जोड़ों के लिए बनाई है जो चाहते हैं कि अपना इंटरेस्ट जो है वो हमेशा अपने पार्टनर के साथ सुख और आनंद की अनुभूति करते रहें।
उसमें गहने भी हैं, मत खींचा करिए उसमें ओरिजिनल रियल गहने भी हैं, कोई ऐसे आर्टिफिशियल नहीं है। खींचा करेंगे तो तो खो जाएँगे मेरे रियल गहने।
दोस्तों, इस रेमेडी के लिए जो पहली चीज़ आपको चाहिए होगी वो है ये। ये है पका हुआ केला, आप सभी जानते ही होंगे, और ये हमें कच्चा नहीं लेना है, पका हुआ लेना है। देखिए इस तरह से कुछ पका हुआ होना चाहिए।
और पका हुआ केला लेके आप इसके छिलके उतार लें। छिलके उतारने के बाद में आप इसे चम्मच की सहायता से, कांटे की सहायता से इस तरीके से इसको मैश कर लें, यानी कि एक स्मूथ सा हमें मैश कर लेना है, पेस्ट बना लेना है। बेसिकली हमें इसका क्या करना है, पेस्ट जैसा बना लेना है। देखिए जैसे मैं इस चम्मच की सहायता से ही इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना रही हूँ, उसी तरह से आपको भी एक अच्छा सा इसी तरह से पेस्ट बना लेना है। तो अब पेस्ट बन चुका है, इसमें अब आपको क्या डालना है, इसमें जो दूसरी चीज़ डालनी है, इसमें चाहिए हाफ चम्मच शुगर यानी कि चीनी। तो अब आधी चम्मच इसमें आप चीनी मिला देंगे। चीनी मिलाने के बाद में इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। चीनी पाउडर मिलाना है, चीनी आपको खड़ा नहीं डालना है, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि हमारा जो है प्राइवेट पार्ट बहुत ही सेंसिटिव होता है, इसलिए आप खड़ा शुगर न डालें, पीसा हुआ शुगर इसमें मिलाएं। तो पीसा हुआ चीनी हमने आधा चम्मच अब डाल दिया है। इसके बाद जो अगली चीज़ इसमें डालनी है वो डालनी है ये, ये है वैसलीन जेली। तो वैसलीन जेली हमें लेना है आधी चम्मच के करीब, और आधी चम्मच के करीब हमें इसमें डाल देनी है वैसलीन जेली। इसको अच्छी तरह से हमें मिला लेना है। जब तक कि अच्छी तरह से मिक्स नहीं होता है तब तक हमें इसे मिलाते रहना है। एक बार जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें अब हम मिलाएंगे toothpaste, यानी कि ये जो कोलगेट आता है ना वाइट कलर का, ये toothpaste आपके बहुत काम आने वाला है। एक toothpaste खरीद लीजिए, आपका हमेशा काम आता रहेगा। तो ये toothpaste हमें लेना है आधा चम्मच, आधा चम्मच लेकर के इसमें फिर से हम मिलाएंगे। अच्छी तरह से इसको मिला लीजिए, फेंट लीजिए और देखिए ये बन करके अब तैयार हो गया है। बहुत अच्छे तरीके से ये एक दूसरे में मिक्स हो चुका है। इसे अब इस्तेमाल कैसे करना है ये भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस्तेमाल करने के लिए आपको इस तरह से लेना है और मान लीजिए आपका ये इंटीमेट एरिया है तो आपका जो प्राइवेट पार्ट है वहाँ पे आपको प्राइवेट पार्ट के बीच में, थाइस के बीच में, आपको दोनों थाइस के बीच में और दोनों आपके ऊपरी एरिया जो होता है ना, ब्रेस्ट का एरिया, चेस्ट का एरिया, वो उसके बीच में आपको इसको लगाना है और लगा के इसको आपको रख देना है 20 मिनट के लिए। 20 मिनट के लिए रहने देंगे। उसके बाद आप सादे पानी से धो लेंगे। इसको लगाने से आपका जो पर्सनल एरिया होता है वो बहुत ही क्लीन हो जाता है और एकदम वाइट दिखाई दे, देता है। दूसरा, आपका जो एक सेंसेशन है वो बढ़ जाता है इसको लगाने की वजह से और आपका प्यार हमेशा हमेशा जो है कि वो जमा रहता है, बरकरार रहता है और एक दूसरे से आप जो है लगाव महसूस करते हैं। तो आज की वीडियो कैसी लगी दोस्तों, प्लीज़ कमेंट में कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में। अगली वीडियो में फिर आप सभी से मिलूंगी। अगर आप चाहते हैं मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करना तो प्लीज़ मेरे इंस्टाग्राम पेज घरेलू सरल तरीकों को फॉलो कर लें। ये इंस्टाग्राम पेज आप सभी के लिए ही बनाया है मैंने। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।